हेलो दोस्तो वेलकम बैक मैं हूँ डूची और मैं हाजिरू आपके अपनी चैनल वियूट 32r में दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि कैसे पिंपल की निशान रह जाते हैं मारे फेस पे या फैस पे जायों की प्राइबम हो जाती हैं और जायों के निशानका आदा ख और भी प्रॉब्लम है जो चोटे-चोटे से दाने हैं या रेटनेस है तो वह जो है आज की जो रेमेडी है बहुत ही जादा इंपोर्टन दोस्तों बहुत ही जादा इंपोर्टन है लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीज है दोस्तों कि खीरे में बी-सी विटमिन की कॉपर मैगनेसियम पोटैशियम मैगनेज सबसे महत पूर है सिलिका जैसे आवशक पोशक तत्तु इसमें मौझूद हैं दोस्तों बहुत जादा फाइदा करते हैं हमारे स्कीन को हाइड्रेट रखने में काफ जादा मदद करते हैं यह खीरा जो है मारी तुच्छा के लिए बालों के लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद हैं इसके जो पोशक तत्तु हैं इसमें जो आउशेश हैं वह बहुत ज्यादा फाइदा पहुंचाते हैं हमारी बौडी को तो दोस्तों आप खीरा खाने के साथ-साथ आज मैं बताऊंगी कि आप स्किन पे कैसे अप्लाई करें किस तरह से अप्लाई करें किस तरह से लगाएं और जिससे आपकी जो इसकिन की जो ये प्रॉब्लम है जो मैंने स्टार्टिंग में स्क्रीन पे दिखाई है वो प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी आपको कहीं भ कि आई हो उसको बहुत ध्यान से सुनिएगा बहुत ध्यान से आप उसे देखिएगा क्योंकि अगर आप स्किप कर देंगे तो आप हो सकता है कोई इंपॉर्टन चीज आप मिस्क कर दें तो इसलिए आप वीडियो को फुल वॉच जरूर करिएगा तो यहां पर मैंने आधा खीरा लिया है दोस्तों और खीरे को बिना च्छीले ही मैंने कद्दू केसर किया है उसका चिकल मैने नहीं उता रहा है क्योंकि आए हिसी सारे विटामेंवियो निकाल दूंगे ठीक है। एक्स्रा जूस निकाल के इसको फेकेंगे नहीं, इसको मैं अलग यूज में लेके आऊँगी, तो इसका जो एक्स्रा जूस है, उसको क्या करना है, आपको मॉर्निंग में अपने फेस को वाश करना है, ठीके, इसकी बाद आप खीरे का जो रस है, उसको अपने फेस पे इस त अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद आप इसे छोड़ सकते हैं लेकिन चीज को ध्यान रखेगा कि आप पहले कच्छी दूद से अपने फेस को वाश करेंगे और फिर इसे लगा लेंगे ठीक है इसको ऐसे लगा लेंगे इसमें कुछ भी नहीं मिलाना है आपको और कि अयहाई कर सकते हैं और फिर आपको क्या करना है नाइंट में भी आपको अपने फेस को कच्छी दूद से वाश करना है तानी से अपने वहल कीसी मसाज दे और फिर आप ऐसे ही पोच लीजिए चेहरे को ठीक है इसके बाद आपको जो यह कीरा पल्प है वो आपको अपने फेस पे सोने के टाइम जब आप बैट पे जाते हैं तब आप इसे अपने फेस पे अपलाई कर लें जैसे मैं लगा रही हूँ सेम ऐसे ही आपको अपने पूर अप्लाई करेंगे ठीक है ऐसे पूरे फेस पे आप अप्लाई कर लें और फिर रात में ऐसे ही सीधे आप लेट जाए सो जाए एक दो दिन दोस्तों दिक्कत होती है लेकिन उसके बाद आपका फेस धीरे धीरे डे बाई डे आपके फेस पे इंप्रूमेंट दिखेगा आप इसे जरूर ट्राई करिएगा और हां आप जब भी आपकी नीन खुले फैसे ही आप इस जो यह आपने अप्लाई किया है यह मास्क आप उतार देजिए ठीक है आपने फेस को ऐसे ही उतार के चुड़ा दीजिए हटा दीजिए और फिर सो जाएए तो इस तरह से अगर आप सुबह और साम यह दोनों प्रोसेज करते हैं दोस्तों तो डेफिनेटली आपके फेस से जो यह प्रॉब्लम है जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाई हैं सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सही हो जाएंगी आपको कोई भी पैसा वेस्ट करने की ज़रूर नहीं है बस पलाई करना है आपको और आपको करना है आपको शीज का ध्यान रखना है मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए बाबाई जै इन जै भारत